नमस्कार दोस्तों, Prelim Booster News Discusssion में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं आज की इंपॉर्टेंट the Hindu news से, जो कि हम डिस्कस करेंगे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से। सबसे पहले जो फ्रंट पेज पे न्यूज़ है, कन्याश्री प्रकल्प योजना चलाने के लिए वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को यूएन के द्वारा सम्मानित किया गया है। United Nations Public Service Award से इन्हें नवाजा गया है। तो क्या है कन्याश्री प्रकल्प योजना? गर्ल चाइल्ड्स के लिए चलाई गई ये योजना है। गर्ल चाइल्ड्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल में रिटेन रहें और उनकी जो शादी हो वो कम से कम 18 साल तक की उम्र के लिए डिले हो। इन्हीं चीज़ों के ऑब्जेक्टिव्स को साधने के लिए वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा ये योजना चलाई गई है। तो कुछ जो चीज़ें दी गई हैं, पैसे दिए जा रहे हैं, जैसे सेवन फिफ्टी रुपीज़ अमाउंट दिए जाते हैं 13 साल से 18 साल तक की बच्चियों को हर एक साल, और 18 साल की आयु पूरे करने पर अगर 18 साल तक शादी नहीं हुई है तो पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं 18 साल की एज पूरी करने पर। कंडीशन ये है कि शादी नहीं होनी चाहिए 18 साल तक। तो इसीलिए सरकार ने, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने यह स्कीम चलाई थी और इस स्कीम को सम्मानित किया है यूएन ने, यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से नवाजा गया है ममता बनर्जी, जो कि वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री हैं। तो पूछा जा सकता है यूपीएससी के द्वारा कि कौन से प्रदेश के मुख्यमंत्री को यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से नवाजा गया था और किस लिए नवाजा गया था। तो स्कीम का नाम भी याद रखना है, कन्याश्री प्रकल्प योजना। अगला जो आर्टिकल है लोकायुक्त से रिलेटेड है। केरला लोकायुक्त ने इन्वेस्टिगेशन ओपन की है वहां के जो केरला पुलिस के डीजीपी है उनके खिलाफ में। उन्होंने ड्रेजिंग के जो इक्विपमेंट खरीदे थे उनमें करप्शन के आरोप लगे हैं वहां के डीजीपी पे। तो लोकायुक्त के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं, इन पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यूपीएससी के द्वारा। अभी लोकायुक्त जो है 18 स्टेट्स में है। इस प्रकार से यूपीएससी इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकती है, क्या हमारे देश के सभी राज्यों में लोकायुक्त है या नहीं है। तो 18 स्टेट्स में है और एक यूनियन टेरिटरी दिल्ली के अंदर में है। सबसे पहले जो लोकायुक्त की नियुक्ति की गई थी वो महाराष्ट्र के अंदर में की गई थी 1971 में, और उसके बाद में उड़ीसा में की गई थी। रिकमेंडेशन जो होती है लोकायुक्त की वो बाइंडिंग नहीं होती स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर में। थोड़ी और चीज़ें, अपॉइंट कौन करता है? वैसे तो देखिए लोकायुक्त की जो नियुक्ति अपॉइंटमेंट की जाती है वो गवर्नर के द्वारा की जाती है, लेकिन वो कंसल्ट करते हैं chief justice of high court से और लीडर ऑफ अपोजिशन जो होते हैं असेंबली से, उनसे कंसल्ट करके बाद में गवर्नर अपॉइंट करते हैं लोकायुक्त को। क्वालिफिकेशन जो है, कई स्टेट्स में क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है और कई स्टेट्स में रिक्वायर्ड नहीं है। जैसे उदाहरण के तौर पे बात करें तो बिहार, महाराष्ट्र, राजस्थान में लोकायुक्त के लिए कोई क्वालिफिकेशन होना जरूरी है, अनिवार्य है, लेकिन बाकी स्टेट्स में किसी भी तरह की क्वालिफिकेशन होना जरूरी नहीं है। टेन्योर की बात करें, कार्यकाल की बात करें तो 5 साल या फिर 65 ईयर्स, यानी या तो 5 साल का कार्यकाल पूरा हो जाए या फिर 65 ईयर्स की एज पूरी हो जाए, जो भी जल्दी होगा तो समाप्त हो जाएगा कार्यकाल जो लोकायुक्त है उनका, और री अपॉइंटमेंट इनकी नहीं हो सकती। कुछ और फीचर्स, सुमोटो पावर्स रहती है लोकायुक्त के पास में, यानी अगर इनको लगता है कहीं पे करप्शन हुआ है तो अपने आप से ये उस चीज़ का संज्ञान ले सकते हैं और इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर दे सकते हैं। अपनी जो ये रिपोर्ट पेश करते हैं, गवर्नर को अपनी ये रिपोर्ट पेश करते हैं और स्टेट लेजिस्लेचर्स के ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जितने भी पोटेंशियल क्वेश्चन बन सकते थे लोकायुक्त के ऊपर में, हमने वो सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए।
अगला टॉपिक है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट। ईडी ने नोटिस इश्यू किया सैयद अली शाह गिलानी, जो कि हुर्रियत के लीडर हैं, सेपरेटिस्ट लीडर हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में। तो ईडी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है और इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी भी है ये। पर्पस दो तीन है इसके। एक तो मनी लॉन्ड्रिंग, यानी जो एक्ट है prevention of money laundering act 2002। Money laundering होता है जब ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया जाता है तो उस चीज़ को कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। एक जो एक्ट है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, तो इन दोनों चीज़ों को एक प्रकार से देखती है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट और इंप्लीमेंट करने की कोशिश करती है कि वायलेशन ना हो इन दोनों एक्ट्स का। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है आप बताइए। देखिए वैसे तो सोचने में ये लगता है कि होम मिनिस्ट्री के अंदर में ये आती होगी, क्योंकि बाकी सारी जो बॉडीज़ हैं सीबीआई या फिर एनआईए, ये सारी जो बॉडीज़ हैं वो होम मिनिस्ट्री के अंदर में आती है। लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक है, ट्रैप है, आपको याद रखना है। ये आती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर में, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर में ये आती है। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, भूलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। हेडक्वार्टर दिल्ली में है। अगला जो है टॉपिक वो इराक से रिलेटेड है। इराक के प्रधानमंत्री ने इराक जो है उसको वहां पे एंड ऑफ आईएस घोषित कर दिया है। लड़ाई चल रही थी मोसूल, मोसूल जो फिलहाल इराक आईएसआईएस के कब्जे में था। इराक की जो फोर्सेस थी वो काफ़ी कोशिश कर रही थी कि मोसूल को आईएसआईएस के कब्जे से छुड़वाया जाए। तो अब एक आखिरी जो मस्जिद थी जहां पे बगदादी ने खलीफा की घोषणा की थी, अब उस मस्जिद को भी छुड़वा लिया गया है। तो काइंड ऑफ अब इराक के प्रधानमंत्री ने घोषणा की है कि इराक से आईएसआईएस का खात्मा हो गया है। पूरी तरह से वैसे खात्मा नहीं हुआ है, अभी सीरिया के अंदर में एक जगह है राका, वहां पे अभी भी सीरियन जो फोर्सेज हैं वो अपना प्रयास जारी रखे हुए हैं कि आईएसआईएस को वहां से भी खदेड़ दिया जाए। तो ये जगह का नाम पूछ सकती है यूपीएससी, मोसूल, मोसूल यहाँ पे है इराक के अंदर में, याद रखिएगा। अब करते हैं हम पीआईबी डिस्कशन। पीआईबी के कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं। युवा पुरस्कार, युवा पुरस्कार देखिए दिए जाते हैं साहित्य अकेडमी के द्वारा। साहित्य अकेडमी उन युवा लोगों को जिनकी एज 35 साल से कम है, अगर वो साहित्य से रिलेटेड कोई चीज़ पब्लिश करते हैं या फिर वो ऑथर हैं, कोई चीज़ वो लिखते हैं, तो उन लोगों को दिया जाता है ये युवा पुरस्कार। तो तीन चार चीज़ें आप याद रखिएगा। क्या, एक तो एज जो है वो 35 साल से कम होनी चाहिए, और किस चीज़ के लिए दिया जाता है, साहित्य से रिलेटेड अगर कोई चीज़ कोई युवा पब्लिश करता है वो चीज़ या फिर लिखता है तो उस चीज़ के लिए दिया जाता है। 24 लैंग्वेजेस में एकेडमी दी जा देती है ये साहित्य पुरस्कार, जिसका नाम है युवा पुरस्कार 2018, मतलब 2018 तो साल से रिलेटेड है। साहित्य अकेडमी क्या है, थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, काफ़ी बार क्वेश्चन आता है। साहित्य अकेडमी जो है वो इंडियन लिटरेचर को प्रमोट करती है, हमारे साहित्य को प्रमोट करती है, उसकी पब्लिकेशन को, ट्रांसलेशन को, सेमिनार, वर्कशॉप्स, कल्चरल एक्सचेंज, ये तमाम तरह की चीज़ें प्रमोट करती है साहित्य अकेडमी।
और साहित्य से रिलेटेड जो भी प्रोग्राम्स होते हैं हमारे देश के अंदर में उसको ऑर्गेनाइज करने का काम करती है। तीन तरह की फेलोशिप, फेलोशिप दी जाती है साहित्य अकेडमी के द्वारा। Number one, Sahitya Akademi honorary fellowship, ये सबसे बड़ी फेलोशिप है। कई बार इस प्रकार से यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती है कि क्या Sahitya Akademi honorary fellowship Sahitya Akademi के द्वारा दी जाने वाली सबसे बड़ी फेलोशिप है? जी हाँ, बिल्कुल बड़ी, सबसे बड़ी फेलोशिप है। लेकिन इनडायरेक्ट यूं पूछेगी कि आनंद फेलोशिप सबसे बड़ी है, तब हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो बिल्कुल हमारे दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि साहित्य अकेडमी ऑनरेरी फेलोशिप जो है वो सबसे बड़ी है। तीसरे नंबर की जो फेलोशिप है वो प्रेमचंद फेलोशिप है। सिर्फ तीन फेलोशिप हैं। ये जो साहित्य अकेडमी आती है वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर में आती है। कौन कौन सी लैंग्वेजेस को वहाँ पे साहित्य को प्रमोट करती हैं? ये चौबीस लैंग्वेजेस हैं। असम, बंगाली, बोडो, डोगरी, इंग्लिश, ये सारी लैंग्वेजेस हैं। सारी तो याद रखने की आवश्यकता नहीं है, बस एक बार नज़र, सरसरी नज़र डालोगे तो वो काफ़ी होगा। कोंगो, भारत के राष्ट्रपति ने कोंगो का जो नेशनल डे था उस पर बधाई दी कोंगो के राष्ट्रपति को। कोंगो की लोकेशन देख लेते हैं। दो कोंगो हैं अफ्रीका के वेस्टर्न पार्ट में, ये कोंगो की लोकेशंस हैं। एक है रिपब्लिक ऑफ कोंगो और जो दूसरा कोंगो है Democratic Republic of Congo. Democratic का फर्क है, ये देखिए डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है, काफ़ी बड़े हैं, बड़ी इनका एरिया ज़्यादा है, लेकिन ऐसा लगता है कि लैंड लॉक कंट्री है, लेकिन ऐसा है नहीं। ये देखिए थोड़ा सा ये जो समुद्र से भी टच करते हैं, तो लैंड लॉक्ड ये नहीं है कोंगो। कोंगो सुर्खियों में था पिछले दिनों, बताओ क्यों सुर्खियों में था? एक हमारे जो father of nation Mahatma Gandhi हैं, उनकी प्रतिमा लगाई गई थी कोंगो की एक यूनिवर्सिटी में, जिसका विरोध किया था काफ़ी वहाँ पे यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स ने। उनका कहना था कि जो गांधी थे वो भी रेसिस्ट थे। ऐसा उनका क्यों कहना था? पिछले साल आपको याद होगा हमने काफ़ी सारे एडिटोरियल आर्टिकल्स डिस्कस किए थे इस बारे में। उनका कहना इसलिए था, जब गांधी की एज कम थी तो उन्होंने कुछ ऐसे वर्ड इस्तेमाल किए थे ब्लैक्स के खिलाफ में, जो वैसे तो प्रचलित थे, लेकिन कोंगो के सिटीजन्स के अकॉर्डिंग में वो वो वर्ड्स थे वो गलत थे, इसलिए उनकी प्रतिमा लगाने का काफ़ी विरोध हुआ था, बाद में हटा दी गई थी। साबरमती आश्रम सुर्खियों में है। सौ साल पूरे हो गए साबरमती आश्रम को, और प्रधानमंत्री ने एक इवेंट में पार्टिसिपेट किया था, इसको सेलिब्रेट करने वाली जो इवेंट थी इसमें पार्टिसिपेट किया था। स्पेक्ट्रम की बुक में हम साबरमती आश्रम का जिक्र पढ़ते हैं। किस लिए जिक्र होता है साबरमती आश्रम का? याद होगा जब दांडी यात्रा स्टार्ट हुई थी तो कहाँ से स्टार्ट हुई थी? तो ये साबरमती आश्रम से गांधी जी ने दांडी यात्रा को स्टार्ट किया था और बाद में ये साबरमती से लेकर दांडी तक बढ़े थे। और एक और जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको दूं तो देखिए, गांधी जी ने कसम खाई थी इस समय दांडी यात्रा से पहले कि या तो वो भारत को आज़ादी दिलवा के रहेंगे, नहीं तो इस साबरमती आश्रम में तब तक नहीं आएंगे जब तक आज़ादी नहीं मिल जाती। तो यानी दांडी यात्रा पूरी करने के बाद में आपको याद होगा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ऑर्गेनाइज हुई थी और उसके बाद में आज़ादी तो हालांकि नहीं मिली थी, उसके सत्रह साल बाद ऑलमोस्ट आज़ादी मिली थी। गांधी जी बाद में गए भी नहीं साबरमती आश्रम में, इसकी जगह वो गए थे वर्धा आश्रम में। तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, याद रखिएगा।
जी सैट सेवनटीन, इंडिया ने जी सैट सेवनटीन को लॉन्च किया है। जी सैट सेवनटीन जो है वो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। अभी इसे लॉन्च किया गया है, बाद में इसको ऑर्बिट में इस्टेब्लिश किया जाएगा, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में। जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो होता है वो अर्थ से छत्तीस हज़ार किलोमीटर की हाइट पे होता है। और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से, यानी हमारे अर्थ से जो भी चीज़ देखेंगे, अगर वो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट में होगी तो हर समय वो एक ही पोजीशन उसकी दिखेगी। ये मतलब जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है। हाइट याद रखिएगा, हाइट पे कई बार यूपीएससी फंसा लेती है। और बात करें कौन सा लॉन्च सैटेलाइट व्हीकल यूज किया गया, तो जीएसएलवी यूज किया गया, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। और जीएसएलवी जो सबसे पहले इसको इनसेट सीरीज के लिए यूज किया गया था। तीन स्टेजेस होती हैं इसकी, सॉलिड स्टेज, लिक्विड और क्रायोजेनिक स्टेज। तो तीन स्टेजेस होती हैं इसकी जीएसएलवी की, याद रखिएगा। आगे वाइस प्रेसिडेंट हैं। वाइस प्रेसिडेंट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इलेक्शंस होने वाले हैं, चुनाव होने वाले हैं वाइस प्रेसिडेंट के लिए पाँच अगस्त 2017 को। पहले होंगे प्रेसिडेंट के लिए, फिर बाद में होंगे वाइस प्रेसिडेंट के लिए। वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो सेकंड सिटीजन होता है। फर्स्ट सिटीजन जो होते हैं वो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो सेकंड सिटीजन होते हैं। सेकंड हाईएस्ट ऑफिसमैन होते हैं, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि जो भी वाइस, अब मान लीजिए हामिद अंसारी हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, तो हामिद अंसारी ही राज्यसभा के चेयरमैन होंगे। जो टर्म होती है, कार्यकाल होता है वाइस प्रेसिडेंट का, वो पाँच साल के लिए होता है। और जो ओथ दिलवाई जाती है, यानी शपथ जो दिलवाई जाती है, वो प्रेसिडेंट के द्वारा दिलवाई जाती है। उसके बाद में थोड़ा और जिस पे क्वेश्चन बन सकते हैं वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड, वो डिस्कस कर लेते हैं। इलेक्शन कैसे होता है? इलेक्शन में देखिए, इलेक्ट्रोल कॉलेज की बात करें तो हमारे पार्लियामेंट के सभी मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं। प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में जो एक बात हमने देखी थी वो ये देखी थी, उसमें नॉमिनेटेड मेंबर्स पार्टिसिपेट नहीं करते थे, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट में पार्लियामेंट के सभी मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं, नॉमिनेटेड भी और इलेक्टेड भी। प्रेसिडेंट के इलेक्शन में हमने एक बात देखी थी कि जो विधानसभा के मेंबर्स यानी जो विधायक होते हैं उनका भी वोट होता है, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट में सिर्फ पार्लियामेंट के मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं, विधानसभा के मेंबर्स का यानी विधायकों का कोई वोट नहीं होता, ये याद रखिएगा। और बाकी जो नॉर्मल क्वालिफिकेशन है वो ये है कि सिटीजन्स ऑफ इंडिया होने चाहिए, यानी भारत के नागरिक होना चाहिए जो भी इंटरेस्टेड हैं वाइस प्रेसिडेंट के लिए चुनाव लड़ने के लिए। कम से कम जो उम्र है वो पैंतीस साल होनी चाहिए। राज्यसभा के मेंबर बनने के लिए एलिजिबल होना चाहिए और कोई भी उनके पास में ऐसी पोस्ट नहीं होनी चाहिए जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के अंदर में आती है। और जो दूसरी चीज़ें हैं, कोई भी अगर नॉमिनेशन फाइल करना चाहता है तो वो नॉमिनेशन जो है उसके एलिजिबल होने के लिए कम से कम 20 इलेक्टर्स हैं, कम से कम उस पर्सन का नाम प्रपोज करेंगे और बाद में जो दूसरे 20 इलेक्टर्स हैं वो समर्थन देंगे उस नाम का, जो भी पर्सन इलेक्शन लड़ना चाहता है, इंटरेस्टेड है वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए। ये बात याद रखिएगा, प्रेसिडेंट के लिए जो ये नंबर्स थे वो 50 थे, 50 इलेक्टर्स एज प्रपोजर एंड 50 इलेक्टर्स एज सेकेंडर, और जबकि यहाँ पे जो नंबर्स हैं वो 20-20 हैं।
इनको भी पंद्रह हज़ार रुपये आरबीआई के पास में जमा करवाने पड़ते हैं सिक्योरिटी के लिए। अगर जितने वोट पोल हुए हैं उसके वन सिक्स्थ वोट नहीं मिलते हैं किसी भी कैंडिडेट को, तो उनकी जो ये पंद्रह हज़ार की सिक्योरिटी है वो जब्त हो जाएगी। प्रपोजर वो होते हैं जो नॉमिनेट करते हैं किसी भी पर्सन का नाम, और सेकेंडर वो लोग होते हैं, वो इलेक्टर होते हैं जो समर्थन देते हैं उस कैंडिडेट को। तो ये डिफरेंस है प्रपोजर और सेकेंडर के बीच में। इंपीचमेंट की बात करें तो देखिए चौदह दिन का एडवांस नोटिस में अगर रेजोल्यूशन पास किया जाता है राज्यसभा के अंदर में, जो कि एग्री होता है लोकसभा को, तब इस प्रकार से वाइस प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट यानी महाभियोग चलाया जा सकता है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी क्या होती है? एब्सोल्यूट मेजोरिटी मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए हाउस की संख्या है राज्यसभा के अंदर में, मान लीजिए 250 हैं, एक बार एक नंबर ले रहे हैं हम, 250 अगर मान लीजिए मेंबर्स हैं, तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी ये होती है कम से कम 126 सदस्यों के द्वारा वो रेजोल्यूशन पास किया जाता है। समझ गए? सिंपल मेजोरिटी तो में तो हम सिर्फ ये चीज़ देखते हैं कितने प्रेजेंट हैं। मान लीजिए लोकसभा के टोटल मेंबर्स की संख्या है 250 और आए हैं आज प्रेजेंट है 200। अगर 101 ने रेजोल्यूशन पास कर दिया तो ये पास हो गया, मतलब सिंपल मेजोरिटी से। लेकिन एब्सोल्यूट मेजोरिटी से पास करवाना है तो कम से कम टोटल हाउस में जितने मेंबर्स हैं उसके 50% प्लस वन से वो रेजोल्यूशन पास करवाना होगा। ये होती है एब्सोल्यूट मेजोरिटी। समझ गए? 250 टोटल और 126 पास करवाने के लिए। रीजन मेंशन नहीं किया गया है हमारे संविधान के अंदर में क्यों, एक किस प्रकार से और किस किन रीजन से वाइस प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट हो सकता है। और री इलेक्शन के लिए कोई कंडीशन नहीं है, बार बार कितनी भी बार उनको री इलेक्ट किया जा सकता है। वैकेंसी कई प्रकार से क्रिकेट हो, क्रिएट हो सकती है, या तो उनका कार्यकाल है वो एक्सपायर हो जाए, पाँच साल पूरे हो जाएं, रेजिग्नेशन वो दे दें, इंपीचमेंट उनका हो जाए, या फिर किसी कारणवश उनकी मृत्यु हो जाए। और उसके बाद में जो, जो भी डिस्प्यूट हो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन से लेके, उस डिस्प्यूट का समाधान होगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर में। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो अगला जो आर्टिकल है एशियन डेवलपमेंट बैंक, कॉन्टेक्स्ट क्या है? हमारे जो कॉमर्स एंड इंडस्ट्रियल मिनिस्ट्री हैं, यानी उसके जो मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन्या, उन्होंने डिस्कस किए हैं इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट रिलेटेड मुद्दे एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट के साथ में। पीआईबी में ये न्यूज़ प्रकाशित हुई है। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो हमने तीन चार पहले पहले भी डिस्कस किया था, थोड़ा सा दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। ये देखिए, इसका जो हेडक्वार्टर है वो मनीला फिलीपींस के अंदर में है, इंटरनेशनल पार्टनरशिप्स इसमें है और इसके जो मेंबर्स हैं 63 कंट्रीज इसके मेंबर्स हैं। और इंडिया का जो कैपिटल में जो हिस्सेदारी है वो है 7.190% और जो वोटिंग पावर्स में हिस्सेदारी है वो है 6.050%। इंडिया फाउंडर मेंबर है एशियन डेवलपमेंट बैंक का और एशियन डेवलपमेंट बैंक फंडिंग करता है डेवलपमेंट रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के लिए। हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो गवर्नर भी है, जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है एडीबी का, उसमें हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी गवर्नर हैं। तो ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन एडीबी से रिलेटेड। उसके बाद में इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पीआईबी का एनडीएमए से रिलेटेड। कल एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी एक मॉक एक्सरसाइज करेगा दिल्ली के अंदर में, यह चेक करने के लिए क्या, करने के लिए क्या वास्तव में दिल्ली तैयार है अर्थक्वेक से निपटने के लिए। अगर अनफॉर्चुनेटली भूकंप आता है तो क्या दिल्ली तैयार है इस तरह के डिजास्टर के लिए? तो मॉक एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी एनडीएमए के द्वारा। थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं एनडीएमए, पहले किया था तीन चार दिन पहले, रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। ये एजेंसी जो है वो होम मिनिस्ट्री के अंदर में आती है और इसे बनाया गया था अथॉरिटी को, एक एनडीएमए एक्ट पास किया गया था 2005 के अंदर में। हमारे प्रधानमंत्री एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन होते हैं इस बॉडी के, जिसका नाम है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। वैसे नाइन मेंबर्स का बोर्ड होता है जिसके चेयरमैन तो वाइस प्राइम मिनिस्टर होते हैं, लेकिन जो डे टू डे जो वर्किंग है वो कंडक्ट की जाती है वाइस चेयरमैन के द्वारा। बॉडी है, से रिलेटेड है। कंटेक्स्ट क्या है? जो माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री है उसके मिनिस्टर हैं मुख्तार अब्बास नकवी। इन्होंने 76 मीटिंग जो हुई सेंट्रल वक्फ काउंसिल की उसको एड्रेस किया। तो सेंट्रल वक्फ काउंसिल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एक स्टैचुरी बॉडी है, इसको बनाया गया था वक्फ एक्ट 1954 के अंतर्गत में। चेयरमैन कौन होता है इस बॉडी का? चेयरमैन है minister of state for ministry of minority affairs, यानी मुख्तार अब्बास नकवी फिलहाल के जो मिनिस्टर हैं, ये चेयरमैन है सेंट्रल वक्फ काउंसिल के। उसके अलावा पर्पज क्या होता है? देखिए, विभिन्न राज्यों के अंदर में भी स्टेट वक्फ बोर्ड होता है, तो काइंड ऑफ एडवाइजरी, एडवाइजरी और कम्युनिकेशन दिया जाता है, कोऑर्डिनेट किया जाता है। ये जो सेंट्रल वक्फ काउंसिल है वो डिफरेंट स्टेट वक्फ बोर्ड से कोऑर्डिनेट करती है, उनको बताती है कि जो वक्फ बॉडी, बॉडी के अंतर्गत में जो प्रॉपर्टी आती है उसको किस प्रकार से मैनेज किया जाता है। वैसे वक्फ होता क्या है? देखिए, जो मुस्लिम्स फिलेंथ्रोपिक कारणों से अपनी मूवेबल या फिर नॉन मूवेबल प्रॉपर्टी को मुस्लिम चैरिटीज जो ट्रस्ट होते हैं उनको अपनी मूवेबल या फिर नॉन मूवेबल प्रॉपर्टी को दान दे देते हैं, तो जो ये वक्फ बोर्ड होते हैं उस प्रॉपर्टी को मैनेज करते हैं। तो स्टेट वक्फ बोर्ड का काम यही होता है कि उस, उस प्रॉपर्टीज को मैनेज करना जो दान दे दी गई है कई लोगों के द्वारा। तो बस ये थोड़ा सा है, याद रखिएगा। आगे कमिट स्कीम है। कमिट स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है ministry of personnel public grievances and pensions के द्वारा। क्या है ये commit commit scheme? Commit scheme देखिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है, फुल फॉर्म है कमिट की comprehensive online modified module on induction training. State government के एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग दी जाती है ताकि सर्विस डिलीवरी को अच्छा बनाया जा सके, सिटीजन सेंट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन हो सके डे टू डे बेसिस पे, फायदा हो गवर्नमेंट को भी और सिटीजन को भी, ताकि जो सर्विस डिलीवरी है गवर्नमेंट की तरफ से वो आसान हो सके। जो कमिट स्कीम है वो कवर करेगी 3.3 लाख ऑफिशियल्स को हर एक साल। तो याद रखिएगा कमिट स्कीम काफी इंपॉर्टेंट है। मिनिस्ट्री का नाम भी याद रखिएगा, ministry of personnel public grievances and pensions. बस आज की डिस्कशन हो गई, रिकैप कर लेते हैं हम। द हिंदू में हमने डिस्कस किया किस प्रकार से इराक के प्रधानमंत्री ने अपने देश को I S I S free घोषित किया। कन्याश्री प्रकल्प योजना के लिए ममता ममता बनर्जी को यूएन की तरफ से एक अवार्ड से नवाजा गया। लोकायुक्त के बारे में हमने पढ़ा। Enforce enforce sorry sorry enforcement इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के बारे में भी हमने पढ़ा और पीआईबी की बात करें तो पीआईबी में भी हमने काफ़ी सारे आर्टिकल्स को आज डिस्कस किया। सबसे पहले युवा पुरस्कार जो कि साहित्य अकेडमी के द्वारा दिया जाता है, साहित्य अकेडमी के बारे में हमने जाना, कोंगो की लोकेशन देखी, साबरमती आश्रम के बारे में हमने डिस्कस किया, जी एट जी सेट सेवनटीन के बारे में हमने डिस्कस किया, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में डिस्कस किया, एशियन डेवलपमेंट बैंक और एनडीएमए को भी हमने रिवाइज किया, सेंट्रल वक्फ काउंसिल के बारे में हमने डिस्कस किया और कमिट जो स्कीम चलाई गई है उसके बारे में भी हमने डिस्कस किया। तो आप चाहें तो OnlyIAS वेबसाइट पे जाके इस डिस्कशन पे बेस्ड जो क्विज है उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion. चलो।